दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप सोनी का अगर आपके पास कोई भी ओम थेटर है जिसमें ब्लूडूथ होगा फ्रेंट्स उसको अपने PC, कम्प्यूटर या लैप्टोप से कैसे कनेक्ट करेंगे तो इस वीडियो के साथ रहेगा पूरा वीडिय कर सकूं लेकिन फ्रेंट्स आज अचानक से मैंने अपना जो बूडूद डिवाइस में ले रहा था उसे कनेक्ट किया उसके बाद अपने वॉम थेटर को वहां से सर्च किया उसके बाद मुझे एक पिन मांगा फ्रेंट्स काफी सारी मैंने वह ओम थेटर के ऊपर नीचे स FRIENDS इस वीडियो के साथ रहीएगा पूरा वीडियो देखिएगा FRIENDS कई सारे कमेंट भी आ रहे थे home theatre को laptop से अपने computer से कैसे connected करेंगे तो मैं उनको बता रहा था FRIENDS आप analog cable से या for aux cable से से connect कर सकते हैं क्योंकि PC में और लेप्टॉप में 3.5 का जैक दे रखा होता है तो आक्स केवल से आप कनेक्ट कर सकते हैं यही जवाब दे रहा था उनको लेकिन मैं आपको आज बताऊंगा वायरलेस तरीके से कैसे कनेक्ट करेंगे तो फ्रेंट से नीचे सब्सक्राइब बटन है उससे किलिक करके जरू लाइक भी करते हैं और फ्रेंड्स कमेंट भी करें कोई समस्या कोई सुझाव हो तो जरूर से कमेंट करें तो मैं एक बहुत आसान तरीके से आपको वह पिन भी बताऊंगा और कैसे कनेक्ट होगा ब्लुडूट से आपका सोनी का कोई भी हम थेटर तो इस वीडियो के साथ पात रहिए का लाश्ट तक पूरा वीडियो देखना कुछ मिस मत करना फ्रेंड्स हो सकता है आप कनेक्ट ना कर पाएं तो चलिए वीडियो सुरू करते हुए तो दोस्तों कुछ इस तरह की यह डिवाइज है बुलूडू डिवाइज है जिसे हम अपने कंप्यूटर में लगा देंगे जो यूएजबी पोर्ट होगा उसमें इसे लगा देंगे फ्रेंड्स तो मैंने यह 500 रुपे की खरीदी थी मैंने यह लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक मिल जाएगा इसका वहां से खरीद सकते हैं कई सारे लिंक हैं वहां से इसे खरीद सकते हैं और फ्रेंड्स इसके नीचे आपको ब्रादर की यह प्रिंटिंग मसीन करिया है चेक आउट ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स तो इसे लगा देना है फ्रेंड्स अपने कंप्यूटर के यूएस्वी पोर्ड में तो यह देख लिजिए फ्रेंड्स अभी मैंने अन्बॉक्सिंग वीडियो इस मसीन का भी बना रखा है उसका वीडियो आने वाला है तो इस वीडियो को भी ज़रूर देखिए तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसे यूएस्वी पोर्ड जो हमारे दे रखा है फ्रेंड्स इसमें अच्छे से लगा देना है तो यहाँ पर कनेक्ट कर दीजिए एक बार लाइट यहाँ पर देखिए ग्रीन कलर की जल गई है हमारे Bluetooth device में इसका मतलब यह connect हो गया है और हमें आ जाना है अपने computer को यहाँ पे friends on कर देता हूं उससे पहले friends हमें चले जाना है अपने home theater में और home theater में friends मैं आ गया हूं और यहाँ पे friends देखिए BT पर है यानी Bluetooth पर इसके बाद हमें क्या करना है यहाँ पे मैं इसे switch off करके आपको दुबारा से बता देता हूं और यह मेरे हाथ में है remote इस remote से friends मैं इसको switch off कर देता हूं एक बार और इसके बाद इसको on कर देते हैं तो च जो on off का green button है उसके बरावर में left and side में हमें मिल जाएगा input और उससे लगा देना है BT तो यहां भी BT यानि Bluetooth पर यह आ गया है इसे यहीं छोड़ देना है और आ जाना है अपने computer की screen पर या laptop की screen पर और friends नीचे यहां पर आपको शायद दिख रहा होगा यहां से Bluetooth की जो setting उसमें चले जाते हैं मैं आपको थोड़ा पास से इसको दिखा देता हूँ यहां पर देखिए friends Bluetooth दिख जाएगा आपको और हमें एक बार Bluetooth पर अपने mouse से क्लिक कर देना है तो यह हमें लेके आएगा एक setting पर तो यहां से चलिए double click कर दीजिए और यह Bluetooth की एक जो setting है वो open हो गई है तो यहां friends कई सारी settings दिख जाते हैं सबसे उपर आपको दिख जाए तो सबसे उपर वाले पर हमें क्लिक कर देना है तो यहां पर सबसे उपर जो है इस पर एक बार क्लिक कर देते हैं उसके बाद और भी setting आईगी और friends यहां पर तीन setting आ जाती है तो हमें कहीं और नहीं जाना है सबसे उपर वाली setting जहां पर Bluetooth का sign दिख रहा है उस पर एक बार क्लिक कर दीजिए यहाँ पर फ्रेंट्स तीन सेटिंग है नीचे और सबसे उपर जो है बुलुडूट का जहाँ पर साइन दिख रहा है उस पर एक बार क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद एडिवाइस एड़ डिवाइस और नीचे आजाएगा सोनी HDRT 3 तो मैं एक बार इस पर क्लिक कर दूँगा तो चलिए इस पर भी एक बार क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे connect होने लगेगा connecting दिखा देगा लेकिन friends यहां पर हमें एक pin डाल देए हैं यहां पर जरूर आपसे भी एक pin मांगेगा तो वो pin क्या होगी बताऊंगा friends मैं भी तो यहां पर चलिए pin डाल देते हैं और pin को यहां मैं friends एक हाथ से अपने mobile को पकड़ कर यह वीडियो बना रहा हूँ इसलिए आपको थोड़ा लग रहा होगा वीडियो हिल रहा है और pin डालने के बार friends यहां से connect कर देना है तो यहां से friends ही देखिए connected for music आ गया है connect music और यहां पर friends दिख रहा होगा disconnect और नीचे friends एक बटन है यहीं पर जिससे हमें done कर देना है और back चले जाना है तो यहां पर friends देखिए यह done है music हमारा हमारे sony के hdr3 से connect हो गया है और बहुत आसानी से हो गया है friends आप भी ऐसे करके अपने sony के किसी भी home theater को अपने pc से connect कर सकते है और उसके बाद friends मैंने यहां पर YouTube को open किया है यह देखिए friends YouTube को यहां पर मैंने open किया है और friends पता है वो आपको जो मैं पिन बताने वाला था उस पिन का क्या थी वो पिन friends वो पिन थी 0, 0, 0, 0 यानि चार टाइम आपको 0 टाइब करना है तो friends ऐसे करके आप Sony का जो पिन है जो पिन मांगता है वो पिन है चार वार 0 यानि 4 टाइम 0 वहाँ पर टाइब कर देना है और यहां पर friends मैंने एक music को प्ले किया है लेकिन मैं इसका sound आपको नहीं सुनाऊंगा क्योंकि YouTube काफी stick हो गया है तुरंती copyright claim भेज देता है और friends यहां पर मैं music आपको नहीं सुना रहा हूँ लेकिन चवर जस्त music है Sony के HTRT3 का computer से connect होने के बाद ऐसे करके friends आप कर सकते हैं अपने laptop PC computer से connect अपने Sony HTRT3 या Sony के किसी भी ओम टेटर को आपने वीडियो पूरा देखा धन्यवाद दोस्तों कर दोस्तों कर दोस्तों